Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी करंट अफेयर्स की क्लास में। My dear friends, ये हो गया आपकी सेकंड ऑफ दिसंबर की करंट अफेयर्स की class. And if you are preparing for KVS PRT, अगर आप हमारे साथ KVS PRT, PRT की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी को पता होगा कि फिफ्थ ऑफ दिसंबर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सुबह साढ़े नौ बजे, सुबह साढ़े नौ बजे से आप लोगों के लिए एक हंड्रेड क्वेश्चंस की, हंड्रेड क्वेश्चंस की एक मैराथन होने वाली है, जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस आपके साइंस के होंगे और फिफ्टी क्वेश्चंस आपके मैथ्स के होंगे। ये नाइन थर्टी मॉर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, तो अलार्म लगा लो, कैसे भी कर लो, समय निकाल लेना, संडे वैसे ही है, कहीं जाना नहीं है। और ये क्लास आपकी लाइव चलेगी, जो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैं बार बार कह रहा हूँ, इसको लाइव अटेंड करने की कोशिश करना जितना कर सको, और ऐसा मत करना कि नाइन थर्टी से और टेन थर्टी तक अटेंड कर ली, वहाँ पे पता लगा कि बस पच्चीस ही क्वेश्चन हुए तब तक और चले गए। नहीं, दो से ढाई घंटे अपने निकाल के रखना, हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चंस अपने ज़रूर करना अटैम्प्ट, और उसमें से ये देखना कि आपका स्कोर क्या बना है। ठीक है, ये गांठ मार लीजिए इस चीज़ की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फीडबैक भी आपको वहीं के वहीं मिल जाएगा कि बाकी बच्चे क्या कर रहे हैं और आप क्या कर रहे हो। ठीक है, और हमें भी आपसे एक फीडबैक मिल जाएगा जिसकी हमें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस टाइम पर। ठीक है जी, तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज, विश्व एड्स दिवस किस दिन मनाया जाता है? World AIDS day is celebrated on which of the following day? बहुत ही सिंपल है, सबको पता है भाई। कल हमने एक दिसंबर को पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में वर्ल्ड एड्स डे मनाया है। ठीक है, हर साल एक दिसंबर को पूरी दुनिया में विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। इसके पीछे मुख्य उद्देश्य एड्स के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना है। विश्व एड्स दिवस के लिए इस साल की थीम असमानताओं को समाप्त करे, एड्स का अंत करे। सबसे पहले विश्व एड्स दिवस साल 1988 में मनाया गया। देखिए, एक तो चीज यहाँ पे ये पता लग रही है आपको सिंपल सी कि हम हर साल किस दिन वर्ल्ड एड्स डे मनाते हैं, फर्स्ट ऑफ दिसंबर। इस साल अगर 2021 की बात करें तो भैया थीम क्या थी आपकी, ठीक है, थीम भी पूछी जा सकती है, तो थीम क्या थी आपकी वो आप यहाँ पे देख ले, असमानताओं को समाप्त करें, एड्स का अंत करें, ये थीम थी आपकी। कब स्टार्ट हुआ? 1988 में स्टार्ट किया गया। ठीक है, तीन चार क्वेश्चंस आपके यहीं पे बन जाते हैं, तो अपने नोट्स में इसी तरीके से उन्हें कवर कर लेना। क्वेश्चन नंबर सेकंड, हरियाणा के 35वें मुख्य सचिव के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? स्टार क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। Who among the following has been appointed as the 35th Chief Secretary of Haryana? और ये है आपके आईएएस संजीव कौशल। ठीक है, आईएएस संजीव कौशल को हरियाणा के 35वें मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। हरियाणा के 35वें मुख्य सचिव के रूप में आईएएस संजीव कौशल को नियुक्त किया गया है।
निवर्तमान मुख्य सचिव विजय वर्धमान के सेवानिवृत्त होने की वजह से यह पद खाली हुआ था। संजीव कौशल हरियाणा के पैंतीसवें और मुख्यमंत्री मनोहर लाल सरकार के पांचवें मुख्य सचिव होंगे। संजीव कौशल मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव भी रह चुके हैं। संजीव कौशल को प्रदेश सरकार के मुख्य सचिव के अलावा सामान्य प्रशासन विभाग, संसदीय कार्य मामले, विजिलेंस, प्रशासनिक सुधार विभाग और योजना समन्वय विभागों की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। तो आपको सिंपल सा याद रखना है कि हरियाणा के पैंतीसवें मुख्य सचिव कौन होंगे? ये हैं आपके आईएएस संजीव कौशल। और वो किसकी जगह ले रहे हैं ये भी ध्यान रखिए, विजय वर्धन जो कि रिटायर हो गए हैं, उनकी जगह ले रहे हैं। ठीक है, ये चौंतीसवें थे, अब पैंतीसवें संजीव कौशल होंगे। Question number third, Arunachal Pradesh ने अभी हाल ही में भारत का कौन सा पहला प्रमाणित जैविक फल लॉन्च किया है? अगेन स्टार क्वेश्चन, भारत की कोई भी चीज पहली बार पहला जैविक फल लॉन्च किया है अरुणाचल प्रदेश ने। Arunachal Pradesh has recently launch which India's first certified organic fruit, और ये है आपका कीवी। ठीक है, कीवी जो है भारत का पहला सर्टिफाइड ऑर्गेनिक फ्रूट है जो कि अरुणाचल प्रदेश द्वारा लॉन्च किया गया। 28 नवंबर 2021 को अरुणाचल प्रदेश के जीरो वैली फार्म से भारत की एकमात्र प्रमाणित जैविक कीवी को आदि महोत्सव नामक एक मेगा राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव में लॉन्च किया गया है। जीरो वैली अरुणाचल प्रदेश में लोअर सुबनसिरी जिले का एक शहर है और जिला मुख्यालय भी है। यह उत्सव नई दिल्ली में दिल्ली हाट आईएनए में आयोजित किया जा रहा है। अरुणाचल प्रदेश पहला ऐसा भारतीय राज्य है जिसने mission organic value chain development for north east region के तहत कीवी फ्रूट का जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त किया है। यह योजना उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए शुरू की गई एक केंद्र सरकार की योजना है। आपको सिंपल सी एक चीज ध्यान रखनी है कि अरुणाचल प्रदेश ने भारत का पहला जैविक फ्रूट जो है वो लॉन्च किया है और उसका नाम है kiwi. Question number fourth, again important question, international question है, मैं कहूंगा सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है जी, किस मशहूर फुटबॉलर ने रिकॉर्ड सातवीं बार सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का बैलोन डी'ओर अवार्ड अपने नाम किया? Which famous footballer has won the Ballon d'Or award for the best footballer for a record seven time? और ये हैं आपके लियोन मेसी। ओके, अर्जेंटीना के लियोन मेसी ने सातवीं बार रिकॉर्ड ही अपने नाम किया है। अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर लियोन मेसी ने सातवीं बार, रिकॉर्ड सातवीं बार बैलोन डी'ओर 2021 का खिताब जीत लिया है। लियोन मेसी सबसे ज्यादा बार इस खिताब को जीतने वाले खिलाड़ी हैं। इस अवार्ड को सबसे ज्यादा बार जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी पुर्तगाल के स्टार खिलाड़ी रोनाल्डो है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इस बार छठे स्थान पर रहे हैं।
क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने पांच बार इस खिताब को जीता है। बता दें कि बैलोन डी'ओर अवार्ड फ्रांस की फुटबॉल पत्रिका बैलोन डी'ओर द्वारा हर साल दिए जाते हैं। यह अवार्ड क्लब और राष्ट्रीय टीम से एक साल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है और इस बार ये अर्जेंटीना के लियोन मेसी को दिया गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, अरुणाचल प्रदेश सरकार ने निम्न में से किस फिल्म अभिनेता को राज्य का नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? यानी स्टार क्वेश्चन, ब्रांड एम्बेसडर आ गया। Arunachal Pradesh government has appointed which of the following film actor as the new brand ambassador of the state? और ये होंगे जी आपके संजय दत्त, ठीक है। संजय दत्त को अरुणाचल प्रदेश ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। बॉलीवुड अभिनेता संजय दत्त को अरुणाचल प्रदेश के नामकरण की पचासवीं सालगिरह के अवसर पर राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। संजय दत्त हर साल ज्यादा से ज्यादा फिल्में करने के लिए जाने जाते हैं। भले ही अब वे लीड रोल में बेहद कम नजर आते हैं, मगर उन्हें अच्छे सपोर्टिंग रोल्स मिल रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश पर्यटन के लिए, पर्यटकों के लिए खान पान एंड फिल्मों के अलावा संजय दत्त राज्य के युवाओं के साथ नशा मुक्ति अभियान और अन्य प्रमुख ऐसे मुद्दों पर पहल करेंगे जो राज्य में चिंता का कारण बने हुए हैं। संजय दत्त से पहले सितंबर 2016 में जॉन अब्राहम को अरुणाचल प्रदेश पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था और अब 2021 में आपके आ, क्या कौन होंगे अरुणाचल प्रदेश के पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर? आपके संजय दत्त। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस राज्य के पुलिस ने call your cop mobile app launch किया है? Recently which states police has launched call your cop mobile app? और ये किया गया है जी आपका नागालैंड पुलिस के द्वारा, ठीक है। ये स्टार क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। कोई अच्छी ऐप जो है वो लॉन्च की गई है तो अच्छा क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है। कॉल योर कॉप, नागालैंड के पुलिस ने call your cop mobile app launch किया है। ऐप को exclusive tech solution private limited द्वारा विकसित किया गया था। ऐप राज्य के सभी नागरिकों को विशेष रूप से संकटग्रस्त लोगों को सीधे पुलिस से संपर्क करने में सक्षम बनाएगा, क्योंकि यह केवल एक क्लिक की दूरी पर ही आसानी से उपलब्ध होगा। ऐप में एक निर्देशिका, अलर्ट, पर्यटक सुझाव, एसओएस, निकटतम पुलिस स्टेशन और खोज शामिल है। तो ध्यान रखना है आपको, call your cop app mobile app कहां पे लॉन्च किया गया है? ये किया गया आपका नागालैंड पुलिस द्वारा। Question number seven, global observatory on donation and transplantation की रिपोर्ट के अनुसार भारत किस देशों के बाद अंगदान करने में विश्व में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है? Again star question, again important question. According to the report of the global observatory on donation and transplantation, India has reached the third place in the world in organ donation after which countries? और ये अमेरिका और चीन के बाद तीसरे नंबर पर भारत आ गया है जो आपके ऑर्गन्स है उनको डोनेट करने में। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मांडविया ने बताया कि अंगदान में अमेरिका और चीन के बाद भारत तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। Global observatory on donation and transplant ट्रांसप्लांटेशन वेबसाइट पर उपलब्ध डाटा से यह जानकारी मिली है। अंगदान करने वाले और उनके परिवारों को सम्मान देने के लिए वर्ष 2010 से भारतीय अंगदान दिवस भी मनाया जा रहा है। मांडविया ने बताया कि वर्ष 2012-13 के मुकाबले देश में अंगदान चार गुना हो चुका है। जो 2012-13 में हो चुका होता था, अगर वो 10 होते थे तो वो 40 चार गुना तक बढ़ चुका। और मैं भी मानता हूँ कि एक अच्छी चीज़ है, अगर किसी की डेथ हो जाती है किसी कारणवश तो उसके जो ऑर्गन्स है अगर वो किसी और को दे दिया जाए और उसकी जान उससे बच जाए तो इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता है। अगर कोई आदमी देख नहीं पाता और उसको आंखें मिल जाएं तो मतलब ये एक अच्छी चीज़ है। आप अगर चाहें, it is your personal choice, it is your family's personal choice, but yes good. तो आफ्टर चीन and America we stood third. Question number eight, भारतीय रेलवे ने निम्न में से किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा 141 मीटर ऊंचा रेलवे ब्रिज का निर्माण कर रहा है? Indian Railways is building the world's tallest railway bridge in which of the following state? It is 141 metre long tall. और ये किया जा रहा है जी आपका मणिपुर राज्य में, मणिपुर स्टेट में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज जो है उसका निर्माण चल रहा है। भारतीय रेलवे मणिपुर में विश्व के सबसे ऊंचे पुल का निर्माण कर रही है। यह पुल 111 किलोमीटर लंबे जिरीबाम इम्फाल रेल परियोजना का हिस्सा है। भारतीय रेलवे की यह महत्वाकांक्षी योजना राजधानी मणिपुर को देश के ब्रॉड गेज नेटवर्क से जोड़ेगी। इस पुल का निर्माण 141 मीटर की ऊंचाई पर किया जा रहा है। ऊंचाई के लिहाज से यह ब्रिज यूरोप के मोंटेनेग्रो के माला रिजेका वायडक 139 मीटर के मौजूदा रिकॉर्ड को तोड़ देगा। इससे पहले कौन है? 139 जो यूरोप का ब्रिज है आपका मोंटेनेग्रो, उसको तोड़ देगा जब ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, और कहाँ पे बनाया जा रहा है ये भी देख लीजिए। 111 मीटर लंबी परियोजना है, रेलवे ट्रैक है जिसका नाम है जिरीबाम इम्फाल रेल परियोजना, उस पे बनाया जा रहा है। और किस स्टेट में बनाया जा रहा है? आपका मणिपुर में बनाया जा रहा है। ये सारे क्वेश्चन अपने हिसाब से कर लेना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस देश ने आम जनता के लेदर कोट पहनने पर व उसकी बिक्री पर रोक लगा दी है? Which country has recently banned the wearing of leather coats by the general public and its sale? देखिए ये बेकार सा तानाशाही फैसला उत्तर कोरिया को छोड़कर, नॉर्थ कोरिया को छोड़कर कहीं भी नहीं लिया जा सकता। ठीक है, उत्तर कोरिया ने आम जनता के लेदर कोट पहनने पर वह इसकी बिक्री पर रोक लगा दी है। यही नहीं, इस कोट को पहनने से भी लोगों को रोका जा रहा है। किम जोंग ने कहा है कि पुलिस ने उत्तर कोरिया के लोगों को निर्देशित किया है कि लेदर कोट को नहीं पहनना क्योंकि यह पार्टी के दिशा निर्देशों का हिस्सा है।
कि कौन इसे पहन सकता है और कौन नहीं, यानी कि वहां पे सिर्फ बड़े लोग, बड़े अधिकारी, किम जोंग वगैरह ही लेदर कोट्स पहन सकते हैं, बाकी लोग सब भाड़ में जाओ। तो बड़ी मैं तो ये सोचता हूँ यार एकदम मतलब जेल कंट्री है, जिस तरीके से आपके जेल में, अ, रूल्स एंड रेगुलेशंस बदलते रहते हैं और चेंज होते रहते हैं और आपको जैसा कह दिया जाए वैसे ही करना है, कोई डेमोक्रेसी नहीं है, आप अपने मन की कुछ नहीं कर सकते, तो वो है यहाँ पे। और भूल के भी कभी जीवन में नॉर्थ कोरिया घूमने भी मत जाना, कोई, अ, भरोसा नहीं है कि आप वहां से लौटेंगे कि नहीं, अगर छोटी भी गलती होगी तो आपको जेल में डाल देंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ, अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रवर्तन एजेंसी इंटरपोल ने यूएई के निम्न में से किस मेजर जनरल को अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है? इंटरपोल बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर आप मूवीज वगैरह देखने का शौक रखते हैं तो इंटरपोल नाम बहुत ज्यादा सुना होगा आपने। International Law Enforcement, Enforcement Agency Interpol has appoint which of the following major general of UAE as its president? Again star question. और ये हैं आपके अहमद नसीर अल रायशी। अहमद न-, नसीर अल रायशी को प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष बनाया गया है इंटरपोल का। अंतर्राष्ट्रीय कानून प्रवर्तन एजेंसी इंटरपोल ने यूएई के मेजर जनरल अहमद नशीर अल रायशी को अपना अध्यक्ष नियुक्त किया। इंटरपोल ने संयुक्त अरब अमीरात के गृह मंत्रालय में महानिरीक्षक मेजर जनरल अहमद को चार साल के लिए अध्यक्ष चुना है। गौरतलब है कि इंटरपोल का मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में है, जबकि इस्तांबुल तुर्की का शहर है, जहां पर इंटरपोल के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हुआ है। ये याद, नाम, नाम याद रखना है, ये यूएई से बिलोंग करते हैं। यूएई के महानिरीक्षक रहे हैं मंत्रालय, आपके गृह मंत्रालय के महानिरीक्षक हैं आपके अहमद नशीर अल रायशी, और इनको इंटरपोल का मेजर जनरल, आ, इंटरपोल का जो है आपका अध्यक्ष यानी कि प्रेसिडेंट जो है चुना गया है। So these are the top ten questions for today. I hope you like it. And भाई फिफ्थ ऑफ दिसंबर के लिए सभी तैयार रहें फॉर KVS PRT hundred questions महामैराथन होने वाली है मैथ्स एंड साइंस की। ठीक है, चलिए bye everyone, take care, God bless you. अब मिलेंगे हम कल की ANKIT BALIYAN CURRENT AFFAIRS की क्लास में।